हाई फ्रेंद्स वेलकम बाग तो आज का वीडियो खासंखास है क्यों अगर आपने टाइटल नहीं पड़ा तो मैं बता देती हूं यह एक मोटिवेशनल स्पीच है और यह है आशुतोष राना जी की और इसका टाइटल है यह भारत के राम जागो और येस फ्रेंद्स हमने अभी कुछ दिन पहले ही एक कविता सुनी थी जो आशुतोष राना जी ने बोली थी और वो थी दिनकर जी की पोयम और बहुत ही अच्छी थी और उसके बाद जो आपने हमें रिकमेंडेशन भेजी एक के बाद एक के बाद कि अब आप यह वाली और उससे यह भी पता चला कि यह खुद कविता भी लिखते हैं और सुनाते भी हैं बोलते भी हैं तो टालेंट ऑफ बोलना कविता वो तो हम पहली देख चुके हैं अब मुझे लगता है हमारा दिल जीतेंगे दिखा के तालेंट ऑफ राइटिंग कविता दिखा कर तो बह सारत के राम जागो तो चलो फ्रेंज सुंते है यह पर उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नहीं हो और आप मे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वेट किसब भात की कर रहो हो जहादी से सब्सक्राइब के बातन को क्लिक कर लो और बेल आइकन को हिट कर लो ताकि आपको हमारे सारे वीडियो जैसे हम अप्लोड करें उनका नोटिफिकेशन मिल जाए ये स्ट्रीन वीडियो का पसंद आए लगे मोटिफेशनल है कमाल की कविता है तो करना लाइब और शेयर करना ये वीडियो अपने फ्रेंज और फैमिली के साथ।स चलो फ्रेंज जल्दी से देखते हैं ये वीडियो चाहे भगवान राम हो, चाहे भगवान कृष्ण हो, मादेवी दुर्गा हो, खपरवाली हो, चाणक्य हो, जिनके नाम पर ये कौटल लिया का इस्टिटूट है, ये एक व्यक्ति के रूप में जन्म इनों ने लिया, लेकिन अपने कृतित्व से एक व्यक्तित्व बने और अपने उस परम और घोर कृतित्व से ये आज के तौर में विचार बन के सदेल के लिए वर्तमान हो गए, तो ये ऐसी चेतनाएं सिर्फ आने के लिए होती हैं, ये संसार में सिर्फ आती हैं संसार से, जाती नहीं हैं, तो राम, कृष्ण, चंद्रगोप्त, खपरवाली-क चानक, ये महत्मा गांधी, सुभाष्ण द्रबोज, ये सारे के सारे व्यक्तित्व जो हैं, ये विचार के ग्रूप में हमारे और आपके अंदर कहीं ना कहीं सुप्त अवस्था में डले हुए हैं, तो मैं आर्शिदोष्ण, उन सुप्त आत्माओं को अपनी इस कविता क माध्यम से आहूत कर रहा हूं, तो जाकरत हों, तो हो सकता है कि इस बैट आडिटोरियम में बैठे हुए, इतने सारे राम, इतने सारे कृष्ण, इतने सारी कालियां, इतने सारी पदमरी, इतने सारे महराना, प्रताब, शिवाजी, महत्मा गांधी जैसे लोग, पुनर, ज गरत होकर इस संसार को, इस भूमी को वापस वर्गित में तब्दील कर दें, तो हे भारत के राम जगों में तुम्हे जगाने आया हूं, और सो धरमों का धर्म एक बलिदान बताने आया हूं, सुनो है मालाय कैद हुआ है दुश्मन की जंजीरों में, और आज बता दो कितन पानी है भारत के भीरों में, घरी शत्व की फोजद्वार पर आज तुमें ललकार रही, सोई सिंग जहो भारत के माता तुमें पुकार रही, रंग की भेरी बज रही, उठाओ मोहन इत्ला त्यागो, पहला शीष चलाने वाले मा के भीर पुत्र जागो, बलिदानों के लाले जागों सिर्के सोदा कर खपरवाली काली जागे कपर वाली काली जागे जागे दुर्गा बर्बंडा और रक्त बीच का रक्त चाटने वाली जागे चामुंडा नर्मुंडों की माला वाला जगे कपाली कैला सी और रंकी चंडी गर-गर नाचे मौत कहे प्यासी प्यासी रावर का बस्वायम करूंगा कहने वाला राम जगे रावर का बस्वायम करूंगा कहने वाला राम जगे और तुष्ट शेशना एक बचरी का कहने वाला शाम जगे परुष राम का परशु जागे रहुननन का बान जगे और यतुननन का चकर जगे और जुन का धरुष्मान जगे चोटी वाला चालक जागे परुष्मान जगे सिल्यू कसको कसने वाला चंद्रवक्त बलवान जगे हटी हमीर जगे जिसने जुकना कभी न जाना और जगे पद्मनी का जोहर जागे के सर्या बाना देश वक्त का जीवे जंडा आजादी का दीवाना और वह प्रताप का सिंग जगे वह हल्दी घाटी का राणा दक्षन वाला जगे शिवाजी कौन? के दक्षन वाला जगे शिवाजी खूंशाह जी का ताजा मरने की हट्ठाना करते विकट मारा ठोके राजा चत्र साल बुंदेला जागे पंजाबी के पान जगे और दो दिन जिया शेर के माफिक वोठी पू सुल्तान जगे और गनवाहे का जगे मौर्चा पानी पत मैदान जगे भरत सिंग की फासी जगे राजगुरू के प्राण जगे और जिसकी चोटी सी लख्टी से संगी ने भी हार गई गानी जी के जिसकी चोटी सी लख्टी से संगी ने भी हार गई हिटलर को जीतावे फोजे जाब समंदर पार गई मानोता का प्राण जगे और भारत का अभिमान जगे उस लख्टी और लंगोटी वाले बापू का पर जान जगे और आजादी की दुलहन को जो सबसे पहले चूम गया कौन सुभाज का के आजादी की दुलहन को जो सबसे पहले चूम गया और स्वयं कफन की गाट बांद कर सातों भावर घूम गया उस सुभाज की आन जगे और उस सुभाज की चान जगे ये भारत देश महान जगे ये भारत की संतान जगे तो जोली लेकर मांग रहा हूँ कोई शिश दान दे दो भारत का भैरो भूका है कोई प्रादान दे दो खड़ी शत्रुकी दुलहंगवारी कोई ब्याहर चालो और कोई मर्द अपने नाम की चूड़ी तो पहना लो कौन वीरन ज्रत रक्त से इसकी मांग भरेगा और कौन कफन का पलंग बिछागर्स परशयन करेगा क्या कहते हो मेरे भारत से चीनी टकराएंगे? अरे क्या कहते हो मेरे भारत से चीनी टकराएंगे? अरे चीनी को तो हम पानी में घोल घोल बिएगा वह बरबर था वह अशुद था हमने उसको शुद किया और हमने उसको बुद दिया था उसने हमको युद दिया और आज बना फिर कपनचीट पर जिसको आना है आजाओ चाओं माओं चीनी मीनी जस्में दम हो तकराओ और जिसके राण से बनता है राण का केसर याबाना ओ कश्मीर हऊ अपने वालोग कान खोल सुनते जाना भारत के केसर की कीमत तो के बलसर है और कोई नूर की कीमत जूते पाँच अजर अमर है रांके खेतों में चायेगा जब अमर मिट्टू का सन आटा लासों की जब रोटी होगी और बरुदों का आटा संसन करते वीर चलेंगे जो बामी से बन वाला फ्र चाहे पेकिंग वाला हो यार आवल-पिंडी वाला जो हम से तकराएगा वो चूर-चूर हो जाएगा इस मिट्ती को frånे वाला मिट्टी में मिल जायेगा में घर-घर में इंगलाब की आग लगाने आया हूँ हे भारत के नाम चगो मैं तुम्हें जगाने है जहिंग जभारत तू बेर तू बेर तू बेर यूटिफूर दन्यवाद मौटे पूजा का संचार वरत प्रवाद दस गुना अधिक है प्रती पेलनी के शविर में साधर दन्यवाद का अपने वोवाइल की टाउच ओं कर लिजे प्लीज एस पर कॉटिल रूल अपने वोवाइल की टॉट लाइट ओं करके अजितो जी के प्रती अपना सम्मान व्यक्त करें एक बार मेरे सभी छात्र तो ये द्रश्च उनके आखों में विशा क्या दो कर रहेगा ये कॉटिल वा अधनी जोषी सर अधनी पितफूरोच सर बैटेवित्थ ये सब्सक्वाइब रा मेरा तो दिल जीत लिया अगमें तो वहाई दोल्के बच्चे वाइवेड का ये प्यार कि बात्वेड तुछ बास्वीर को लिग्या कि अज्या तो आज्वागा प्र दीमुड चान आपके में ही वो सोच रही थी बहुत अच्छी है वो माई गॉड पर ये वाली सच्ची में कमाल की थी कमाल की क्या भोला क्या जोश था क्या वर्डिंग्स थे ओमाई गॉड अगर आपने वीडियो देखा एक दो जगा तो मुझे इतना सप्राइज लगा वो सुनके कि ओमाई जैसे हमारा दिल जीता वहां पर जो लोग थे उन सब बच्चों का भी दिल जीत लिया और ने दिखाया कि उन्होंने एंड में मोबाईल फोन की जो लाइट से वो अंकि युम कर दी ताकि वो सारी लाइट जो है वो दिखें उनको और वो कितने मतलब देखा था पने उनके बूल नहीं पाएंगे तो वो खेहरे थे कि मुझे यह जरूर इसकी फोटो जैसे इन बच्चोंने सबने कामरा ओन करके वो लाइट ओन करके दिये मुझे जरूर भेज़ना और यह मुझे हमेर रहेगी उन्हें क्या याद रहेगी हमें याद रहेगी क्या नहीं तो कभी इ अच्छा कमाल कर दिया तो काफी अच्छी पोएम थी अब देखिए कि अब पता चल गया है कि बहुत अच्छे पोएट है तब ही वो एप्रिशेट कर पा रहे थे वो जो करन की हमने देखी थी रश्मी रथी के जो हमने काफी सारे देखे थे पार्ट्स तो उससे क्लियर होता कि उन में से एक उनोंने भी कहा था और पूरा रिसाइट किया था उनको पूरा याद था तो अब इसे क्लिर हो रहा है कि उनका इंटरस्ट पोईम में हैं क्योंकि वो खुद भी बहुत अच्छे पोईट है उनकी हिंदी बहुत शुद्ध है और उनने ये पोईम लिखी है कम आत्मा गांदी को जगाई है, जितने भी महान लोग हैं, वो कह रहे हैं, उस वो सब आप नहीं है, उसमें जगाई है, और मुने असाथ में महिला और लेडिस को भी बोला, उनके लिए भी ग्जामपल दे कि खाली आद्मियों के लिए लेडिस के भी कि आप भी करने हो, आप जाग अपनी कंट्री के लिए, उसने चंडी का एक्जामपल दिया था, काली माता के एक्जामपल दिया मेरे खाल से, तो काफी एक्जामपल दिया है, मोटिवेट करने के लिए, कि आप भी जागिए, आपके अंदर ही है, अच्छा कर्म करिए, अपने नेशन के लिए काम क करिए अपने देश के लिए काम करें तब यूने का था कि हर इंसान जो है मात्मा गांदी की तरह उसे काम करना चाहिए अपने देश के लिए और ये भी अच्छा है कि उन्होंने लोगों को थोड़ा अवेर किया है कि आप कंपीट कर रहे हैं अपने नेबर्स से उनने दो ने देश स्ट्रॉंग होगा तो कोई आप पे आकरमन नहीं कर पाएगा तो बहुत ही अच्छा प्रैक्टिकल भी उन्होंने बताया कि आप कंपीट कर रहे हैं अपने देश को आगे लिए जिससे कभी प्राब्लम ना आए तो बहुत ही अच्छी पोएम थी और मेरे ख्याल से इनको हीरो के रोल करने चाहिए जो इतने अच्छे क्यरेक्टर है इतने अच्छी पोएम रिखते है और तो काफी अच्छा लगा देख कि है कमाल था बिल्बकूल कमाल था मेरे को तो हिरानी होट यह इतनी सुन्दर कवlla पे कोई अवार्ड क्यों नहीं मिला भी हो सकता है मिला हो अमें नहीं पता हो पर जरूर बताना पर इतनी सुंदर कविता पर कोई अवार्ड जो होता है वो तो मिलना बनता है जितना अच्छा लिखा और जितना अच्छा बोला कमाल का था तो इससे तो प्रूव हो गया कि ना सिर्फ वो एक कमाल के अक्टर है उन्हो एंको कोई भी रोल दो चाहिए विलेन का झाहिए दूसरा और बहुत कमाल के अटिंग करते हैं तो उन्होंने यह कि करते कि कमाल के अखे कवी कवी भी है भोलने में भी और लिखने में भी तो यह फ्रेंड सची में बहुत यह सुन्दर वीडियो था इतनी खुशी हो रहे है कि हमने इसको किया और हम को मतलब हम इतने लगी थे कि हमें यह सुनने का मौका मेला ब्यूटिफुल था फ्रेंज तो चलो अब हम चलते हैं मिलेंगे नेक्स वीडियो में जल्दी तिल देन टेक केर और बबाए तो अगर आप मेरे इस चैनल पे न जल्दी से बता चल जाए